मैंने व्यक्तिगत रूप से निर्णय लिया कि मैं 2022 में चुनाव एमएलए का नहीं लड़ूँगा और मैं पार्टी हाईकमान के सामने भी, मैंने महामंत्री संगठन अजय जी को भी और पार्टी हाईकमान के सभी लोगों को कहा है कि मैं पार्टी 2022 का चुनाव नहीं लड़ना चाहता हूँ।
सवाल यह उठ रहा है कि क्या हरक सिंह रावत एक बार फिर से बगावत करने वाले हैं या ये फिर से कोई राजनीतिक चक्रव्यूह रचा जा रहा है? क्या ये चक्रव्यूह सरकार की तरफ से हरक सिंह रावत को घेरने के लिए रचा जा रहा है या हरक सिंह रावत अपने टीम के सदस्यों के साथ मिलकर कुछ लोगों के खिलाफ ये चक्रव्यूह रच रहे हैं?
मन नहीं होता है, लेकिन पार्टी के हित में, प्रदेश के हित में आपको अपना निर्णय पीछे हटना पड़ता है और पार्टी के हाईकमान का या प्रदेश के हित में निर्णय बदलना भी पड़ता है।
लेकिन इस बयान के कुछ मायने हैं। ऐसा माना जा रहा है कि ये एक दबाव की राजनीति है और यदि सब कुछ हरक सिंह रावत के मन मुताबिक नहीं रहता तो वो बीजेपी का दामन छोड़कर किसी दूसरे दल से भी चुनाव लड़ सकते हैं, जहाँ पर उनके मन के मुताबिक चीजें एडजस्ट हो रही हों। अब सबसे बड़ा सवाल यह है कि आगे क्या होगा। कांग्रेस के नेता, जिनमें इंदिरा हृदयेश नेता प्रतिपक्ष सबसे आगे हैं, वो चाहती हैं कि हरक सिंह रावत अगर कांग्रेस में आ जाएँ तो उनको यहाँ से चुनाव लड़वाया जा सकता है। लेकिन हरक सिंह रावत के कांग्रेस में आने पर सबसे बड़ा अड़ंगा हरीश रावत का है। हालाँकि हरीश रावत को उत्तराखंड की राजनीति से दूर करने के लिए उनको पंजाब का प्रभारी बनाया गया है और अगर हरीश रावत की थोड़ी भी चली तो हरक सिंह रावत की कांग्रेस में एंट्री थोड़ा मुश्किल है। यानी हम इसे सीधा ऐसा कह सकते हैं कि हरीश रावत के होते हुए हरक सिंह रावत की कांग्रेस के भीतर एंट्री थोड़ा सा मुश्किल है। तो क्या हरक सिंह रावत के पास कोई दूसरा विकल्प भी बचा है? उत्तराखंड में हाल ही में आम आदमी पार्टी के आने की चर्चाएँ बहुत तेजी से उभर रही हैं। हरक सिंह रावत ने एक पैर वहाँ पर भी फंसाने की कोशिश की है, क्योंकि उनके परिवार के कुछ लोग सीधा-सीधा आम आदमी पार्टी से जुड़े हुए हैं। अब देखना यह है कि आने वाले दिनों में हरक सिंह रावत की राजनीति किस ओर जाती है। चक्रव्यूह कौन बुन रहा है, चक्रव्यूह में कौन फंसेगा, इसमें कुछ संशय है। इस संशय को भी आने वाले दिनों में दूर कर दिया जाएगा।